हेलो एब्रीबन ओम साहिरा मैं पूनम आपके अपनी चैनल साई टेरो ट्रिपल सेवन में स्वागत करती हूं और आज हम साई बबा की वीकली काईडर्स लेकर फिर से आ गई हूं मैं आपके लिए तो अपने मन में 123 नंबर में से एक नंबर को चुल लीजिएगा और उसके अ साई बबा की तरफ से क्या मैसिज आ रहे हैं पाई बंके लिए साई बबा के क्या मैसिज आ रहे हैं जुद्द अस केम्ट करों मैसिज गें पाई बंके Chief like Old Pile 1 Pile 2 के लिए साही बाब के कौन से मैसेज आ रहे है Pile 2 के लिए साही बाब के कौन से मैसेज आ रहे है Pile 2 Pile 3 के लिए साही बाब के लिए क्या मैसेज आ है Pile 3 के लिए इस हक्ते साई वाबा के क्या मैसेज है अभी तक आप आपने अपने कार्ट नमबर नहीं चुने है तो इन तीन कार्ट में से भी आप एक कार्ट चुन सकते हैं अगर एक पाई आपको नहीं रजनेट होती है तो आप दूसरी भी पाई चुन सकते है तो चलिए जिन्हों ने फर्स्ट पाई को चुना है फर्स्ट नमबर को चुना है तो देखते हैं उनके लिए क्या मैसेज है ओवी प्रजेंस बावा इस नौट कंसेडर बाई टाइम फोर और स्पेस इविल कम तो योर एट वेनेवर यो नीट है मुझे यहां पर आइनके पाईल बन्ट में बहुत से ऐसे लोग हैं जो काफी ग्रे नचत्रों के ग्रे नचत्रों के बबाव से कुझर रहे हैं उनके जिसे नचट्र उनके चेबर में नहीं काम कर रहे है और खास करap मुझे यहां पर सनी देव का दिख रहा है और सेकेंड लिए मुझे बुद्ध भी दिख रहा है मुझे दिख रहा है कि बुद्ध भी आपके खराब हो सकते है तो यहाँ पे आपके लिए मैसेज है कि आप बुद्ध वार का भी उपाई कीजिए सनी वार का भी उपाई कीजिए पर आपके लिए साई बबा बोलने चाहते हैं कि आप इधर उधर मुझे क्यों डेउन रहे हो मुझे कहीं भी पहुशने के लिए कोई समय की जरुत नहीं है कोई जड़े की जरुत कोई स्पेस की जरुत नहीं है मैं तो हर जगे हूँ मैं तु सर्फ यापी हूँ, मैं हर जगे मौजूद हूँ, जब तुम है जरुरत होगी और तुम मेरे से help मांगोगे, मैं तुम्हारे पास आउँगा, मैं तुम्हारी मदद करूँगा आप क्रिष्टल का भी उप्योग कर सकते हैं, साई बाबा का मुझे चैनल मेसेज हुआ, कि अगर बहुत दिनों से परसा आने किसी काम को लेकते हैं, आप पे क्रिष्टल का भी आप अपनी लाइफ में यूज कर सकते हैं, कोई भी चीज मैनिफेस्ट करने के लिए, यह आपक उपिकल की प्रॉब्लंप पाईल टू में दिख रहे हैं, इस प्रिच्वरश में बढ़ना चानते हैं, किस एक ही होता है, अगर आप इस स्वर में भेद करते हैं धरम में भेद करते हैं और कहते हैं कि मैं इसी स्वर को नहीं मानता मैं इसकी पूजा नहीं करूँगा मैं तो विश्णु को मानता हूं मैं संकर जी की पूजा नहीं करूँगा या मैं हिंदू, मैं साही बबा की पूजा नहीं करूँगा या मैं एंजल्स की प्रेयर नहीं करूँगा तो यहां पे बोलते है कि ये तुम इसलिए कहरो कि तुमारी इगो की प्रॉब्लम है तुम अपनी इगो को सartisfied करना चाहते हो बढ़ना मैं किसी भी रूप में आऊं, किसी रूप में भी जबू, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तो मुझे किसी भी रूप में मानो, जिस रूप में भी मेरी पूजा करोगे, पूजा मुझ तक पहुचेगी, लेकिन अगर आप इगो में आके बोलते हो, कि नहीं मैं इसी को पूजूंगा इसी को करूँगा तो यहां पर ब्लॉकेज आपकी इगो की आती है यहां पर मुझे दिख रहा है कि आपको यलो कलर के साथ काम करने की जरुवत है यलो कलर अपनी लाइफ में यूज करेंगे अगर आपको दिख लगता है कि इस प्रिच्योल्टी में काफी ज्यादा आपको ब्लॉकेज का सामना करना पड़ रहा है तो आप एक यलो कलर का बोतल लीजिए उसमें पानी भरके रखिए और रोज उसी पार बोतल से पानी पीजिए आपको फर्क मैसूस होगा और भी रिच्वल्स होते पटने हाँ पे आपको यही बताऊंगी कि आप यलो कलर का उप्योग कीजिए पाइल थ्री के लिए जिन्हें तीसरा नमर का कार चुना है तब प्रोटेक्टर बाबा विल डिस्ट्रॉइ योर फियर एंड प्रोटेक्ट यू पाइल थ्री में मु माबाप भी हो सकते हैं यहां पर मुझे दोनों वायत दिख रहे हैं माबाप बच्चों के लिए परसान हो सकते हैं अब बच्चे माबाप को लेकर चिंतित हो सकते हैं और हाला कि यह समय भी बहुत ही खराब चल रहा है करोना फिर डेंगू वाइरल पता रही कौन-कौन से मायां लग रही तो अपनी परिवार के लिए चिंतित रहना चिंता होना लाजमी है पर यहां पर बाबा आपको कह रहे हैं कि आपको चिंता करने की जरुद हैं पर्टेक्षट Secret आपको मिली हुई है बाबा की तरफ से कि फियर की जरुद नहीं है अपको इसके साथ पाबा है उसके साथ सब कुछ ही थीक होगा आपको कुछ नहीं करना है बाबा की सरन में रहना अपने इस्षर की सरन में रहना एंजल कर Think a और वह आपके सभी काम देख ले इंगी अब इस सब हाला हमेशा की तरह मैं यहां बताऊंगी कि अगर आपने पाइल चुनी है तो बहुत अच्छी बाइस बात है और अगर आपने पाइल नहीं चुनी है तो यह बहुत ही खुबसूरत मैसेज आया है पूरा हमें एक लाइन में सभी किल्गे मैसेज देना चाहते हूं कि आप इस को नहीं मानते हैं और हिंदू है तो पासाई बाबा को नहीं मानते हैं यह सब आपकी प्रॉब्लम से बाहर निकलिए क्योंकि भगवान सर्व्यापी है भगवान सभी में है आप जो भी जिस भी क्रिया कलाप से पूजा करते हो चाहे नमाज करते हो चाहे आर्दास लगाते चाहे आर्थी करते हो चाहे आप गेंटल जलाते हो यह सभी रूप इस्वर तक पहुचने के ही है तो आप इस्वर को पूझे अगर कोई आपको स्पेसिक मैसेज देता है कि आप ये काम करें आपके ब्लॉकेज दूर हो जाएंगे और आप इसलिए नहीं करते हो कि मैं इंको के चाहिए कि आपको इसकी बात सुननी करनी चाहिए आपको प्रेर करनी क्या पता आपके इस्वर नहीं आप यह मैसेज पहुचा है और दर्धा नहीं है यह थी मैरी आप सभी के लिए रीडिंग साई बाबा के मैसेज और I hope आपको यह रीडिंग पसंद आई हो अगर रीडिंग पसंद आई हो तो कमेंट्स में ओम साई राम जोरूर लिखियेगा और चल्टिंग मैं आपसे मिलूगी आपसे अगली डीडिंग में बाँ बाई ओम साहिराम